हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लेकर आए हैं सेट नंबर टेन का वीडियो सॉल्यूशन। आई होप कि इससे पहले के बाकी के सेट्स को आपने सॉल्व कर लिया होगा और साथ ही साथ जो भी आपको ऑनलाइन टेस्ट दिया जा रहा है आप उसको सॉल्व करते होंगे। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा से ज़्यादा सेट को सॉल्व कीजिए क्योंकि अब एग्जाम्स का टाइम बहुत ही नज़दीक आ चुका है। आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं कि सेट नंबर टेन का एक सेफ स्कोर क्या होना चाहिए था। मेल कैंडिडेट्स के लिए एक सौ चालीस दशमलव दो मार्क्स और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए एक सौ ग्यारह दशमलव आठ मार्क्स रखा गया था। ठीक है, फर्स्ट क्वेश्चन बनता है कि निम्नलिखित में से महात्मा गांधी की रचनाएं कौन सी हैं। निम्नलिखित में से महात्मा गांधी की रचनाएं जो थी वो इंडियन ओपिनियन और साथ ही साथ कह सकते हैं माई एक्सपेरिमेंट विद ट्रूथ, ये तो इनकी आत्मकथा थी और ये जो इंडियन ओपिनियन इन्होंने अफ्रीका में स्टार्ट किया था। तो फर्स्ट और थर्ड यहाँ पे करेक्ट होगा ऑप्शन बी। न्यू इंडिया की बात करें तो इसको एनी बेसेंट ने स्टार्ट किया था और अनहैप्पी इंडिया लाला लाजपत राय के साथ संबंध होगा। सेकेंड क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसको हटाने का अधिकार संसद को नहीं है? हटाने का अधिकार संसद को नहीं है भारत के महान्यायवादी, क्योंकि भारत के महान्यायवादी जो होते हैं वो राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पर अपना पद धारण करते हैं। अगला पॉइंट्स कि भारत के महान्यायवादी के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। तो यहाँ पे इनके संबंध में चार पॉइंट्स दिया गया, इन चारों पॉइंट्स को पढ़िए और बताइए कि कौन सा कथन सही है। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। पहला पॉइंट्स कह रहा है कि वह भारत के राष्ट्रपति के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं, बिल्कुल सही है, और उनमें वही योग्यताएं होनी चाहिए जो कि सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश की होती हैं, ये भी बिल्कुल सही है। उसे संसद के किसी भी एक सदन का सदस्य होना चाहिए, ये पॉइंट्स गलत है, और संसद द्वारा महाभियोग लगाकर उसे हटाया जा सकता है, ये भी गलत हो जाता है। तो फर्स्ट और सेकंड करेक्ट होगा, इसलिए ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे। अगला प्रश्न बनता है कि सल्तनत काल में दीवाने खैरात नामक एक अलग विभाग की स्थापना किसने की थी? दीवाने खैरात, दीवाने इस्तिहाक कह सकते हैं, ये सभी बनाया गया था फिरोज शाह तुगलक के द्वारा, ऑप्शन सी। अगला पॉइंट है कि मानव शरीर में रक्त में शुद्धिकरण प्रक्रिया को क्या कहते हैं? रक्त में शुद्धिकरण की प्रक्रिया को डायलिसिस कहा जाता है, ऑप्शन बी डायलिसिस। अगला पॉइंट, अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? तो छोटी आंत से, यहाँ पे ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, छोटी आंत। ठीक है, अगला पॉइंट्स, आरबीआई की स्थापना किस आयोग की सिफारिश पर की गई थी? आरबीआई की स्थापना 1935 1935 में किया गया था और ये यंग हिल्टन कह सकते हैं इनकी सिफारिश पर किया गया था, ऑप्शन सी। नेक्स्ट वन है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो चारों पॉइंट्स को अच्छे से पढ़िए और बताइए कि कौन सा असत्य होगा। गीता का अंग्रेजी अनुवाद लॉर्ड हेस्टिंग्स के कार्यकाल में हुआ, ये गलत है क्योंकि इसका अंग्रेजी अनुवाद जो किया गया था वारन हेस्टिंग्स के समय में हुआ था, ना कि लॉर्ड हेस्टिंग्स में। तो ऑप्शन ए हमारा सही हो जाता है क्योंकि ये गलत है। ठीक है, देखिए संगौली की जो संधि हुई थी 1816 में हुई थी, ये बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, आप इसको याद रखिएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन की हॉर्मुज जल संधि किन देशों के किन दोस्त देशों को अलग करती है? हॉर्मुज जल संधि का संबंध हो जाता है ईरान और यूएई, ऑप्शन बी ईरान और यूएई। सूची वन को सूची दो के साथ सुमेलित करना है।
तो चलिए देखते हैं कौन किसके साथ सही तरीके से मैच होता है। कोसी परियोजना का संबंध बिहार से तो होगा, बिल्कुल सही है। नागार्जुन परियोजना का संबंध आंध्र प्रदेश से हो जाता है, यानी बी का तीन के साथ, तो बी का तीन के साथ यहाँ पर मिल रहा है और यहाँ पर भी है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मयूराक्षी परियोजना का संबंध हो जाता है पश्चिम बंगाल से, तो सी का फोर के साथ, तो सी का फोर करेक्ट हो गया, ऑप्शन सी। ठीक है, आगे देखिए नेक्स्ट वन की जो जीवाणु सीधे ही वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नाइट्रोजन के यौगिकों में बदलते हैं उन्हें क्या कहते हैं, क्या कहलाते हैं? तो नाइट्रोजन नाइट्रोजन स्थिरीकारी जीवाणु कहलाते हैं, ऑप्शन सी। मानव के आंत में पाया जाने वाला जीवाणु कौन सा है? मानव के आंत में पाया जाने वाला जीवाणु कौन सा होता है? Escherichia coli, option B, Escherichia coli. अगला प्रश्न कि आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस को केंद्रीय असेंबली में बम किसने फेंका था? तो भगत सिंह के साथ साथ बटुकेश्वर दत्त, एक और चार, डी को ठीक करेंगे। केंद्र सरकार के व्यय को नियंत्रित करने की शक्ति किसमें निहित होती है? व्यय कर व्यय को नियंत्रित करने की शक्ति नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, ऑप्शन सी। इनके संबंध में कहाँ से कहाँ तक अनुच्छेद में एक सौ अड़तालीस से एक सौ इक्यावन। सूर्य किरण जो सैन्य अभ्यास होता है किन दो देशों के बीच होता है, जो कि हाल ही में हुआ था उत्तराखंड के पिथौरागढ़ में, तो ये भारत और नेपाल के बीच होता है, ऑप्शन सी। चितरंजन दास ने स्वराज दल की स्थापना की, किसने? चितरंजन दास के लिए दाहिने हाथ की तरह काम किया और निर्वाचन में स्वराज दल को बहुमत दिलाने में सफल हुए, कौन थे? तो ऑप्शन सी सुभाष चंद्र बोस। ठीक है, सुभाष चंद्र बोस। अपनी मृत्यु के दौरान किसने कहा था कि मैं स्वाधीन भारत में मरना चाहता था परंतु मेरी यह इच्छा पूरी नहीं हो सकी? ये बात कही गई थी मोतीलाल नेहरू जी के द्वारा। नेक्स्ट वन देखिए क्या कह रहा है, लोहित नदी निम्न में से किस भारतीय राज्य में प्रवाहित होती है? लोहित नदी का संबंध हो जाता है अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश। जीएसटी लागू करने के पीछे सरकार का क्या मुख्य कारण था? जीएसटी कब लागू हुआ था? एक जुलाई 2017। ठीक है, जो कि 2021 में इसकी चौथी वर्षगांठ मनाई गई थी, ये याद रखना है। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स कि जीएसटी को लागू करने का मकसद ये था कि देश में कर एक रूपता लाने के लिए। ठीक है, अगला पॉइंट है कि कोशिका सिद्धांत निम्न पर आधारित है। कोशिका सिद्धांत निम्न पर आधारित है, तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी पर। सभी जीव कोशिका व कोशिका उत्पाद से बने होते हैं। सभी कोशिकीय पूर्व स्थिति कोशिकाओं से निर्मित होती हैं। कोशिका का निर्माण किस क्रिया से होता है उसके केंद्र मुख्य अभिकर्ता होता है, यानी कि करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी। संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों की सूची से किसके शासनकाल में हटाया गया था? तो संपत्ति का जो अधिकार था पहले कह सकते थे मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता था, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा यानी 1978 में इसको हटा दिया गया। 1978 यानी मोरारजी देसाई की सरकार थी, ऑप्शन बी। अगला प्रश्न कि किसी और संतुलित असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण क्या होता है?
किसी और असंतुलित बल द्वारा किसी पिंड में उत्पन्न त्वरण क्या होता है? तो बल के अनुक्रमानुपाती होता है, ठीक है, बल के अनुक्रमानुपाती होता है। दासबोध के रचनाकार कौन है? दासबोध के रचनाकार कौन है? तो यहाँ पे कह सकते हैं करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, रामदास। जिस तरह से हम लोग हिंदू धर्म में रामायण को काफ़ी ज़्यादा महत्व देते हैं, उसी तरह से यहाँ पे जो मराठी भाषा में जो रास, दासबोध है उसी को उतना ही महत्व दिया जाता है। अगला पॉइंट्स क्या है, किसके शासनकाल में मराठा प्रमुख संभाजी की हत्या कर दी गई थी? तो औरंगजेब के समय, औरंगजेब के समय। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस सिख गुरु ने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता धन एवं आशीर्वाद से की थी? तो वो कौन थे? तो पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव, ठीक है, सिखों के पांचवें गुरु थे Guru Arjun Dev. Correct answer option C. अगला पॉइंट, सरदार सरोवर परियोजना किस नदी पर चल रही है? सरदार सरोवर परियोजना का संबंध हो जाता है नर्मदा नदी पर, ऑप्शन सी। नर्मदा नदी कहाँ से निकलता है? अमरकंटक से निकलता है। 1930 में किसकी गिरफ्तारी के कारण पेशावर की सड़कों पर उग्र प्रदर्शन हुए थे? अब्दुल गफ्फार खान। अब्दुल गफ्फार खान को, खान अब्दुल गफ्फार खान को हम लोग सीमांत गांधी के नाम से भी जानते हैं, बच्चा खान के नाम से भी जानते हैं, बादशाह खान के नाम से भी जानते हैं। अगला प्रश्न क्या है कि निम्नलिखित में नागरिकों का स्वतंत्रता संबंधी सही अधिकार क्या है? स्वतंत्रता संबंधी सही अधिकार कौन सा है? तो ऑप्शन सी को टिक करेंगे, भाषा तथा विचार व्यक्त करने की स्वतंत्रता, ठीक है, ऑप्शन सी यहाँ पे करेक्ट होगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है कि राज्यसभा के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही होगा? राज्यसभा के संदर्भ में तो इसके एक तिहाई सदस्य प्रति दो वर्ष में अवकाश ग्रहण करते हैं, ये बिल्कुल सही होगा। तो ऑप्शन हम यहाँ पे ए को टिक करेंगे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, रंगराजन समिति का संबंध किस घटक से है? रंगराजन समिति का संबंध जो होता है हम यहाँ पे कह सकते हैं ऑप्शन ए, भुगतान संतुलन घाटा, ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से कौन सी ट्रॉफी क्रिकेट में नहीं दी जाती है? राइडर कप का संबंध गोल्फ से होता है, तो यहाँ पे ए ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। शरीर की विशालतम धमनी कौन सी है? शरीर की विशालतम धमनी एरोटा को माना जाता है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट वन क्या है? बुमचू भारतीय राज्य में मनाया जाने वाला एक अनोखा सांस्कृतिक त्यौहार है बुमचू। तो बुमचू का संबंध हो जाता है सिक्किम से, बी को टिक करेंगे सिक्किम। अगला प्रश्न है कि भारतीय इतिहास की किस प्रमुख घटना को वाइट फ्लोइंग रिवर के नाम से भी जाना जाता है? वाइट फ्लोइंग रिवर के नाम से जाना जाता है किसे, किस घटना को? तो दांडी मार्च को। दांडी मार्च की स्टार्टिंग कब से हुई थी? तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ कि 12 मार्च को स्टार्ट हुआ था 1930 में, और ये जो दांडी पहुँचे थे वो हुआ था 6 अप्रैल, ठीक है। 6 अप्रैल को उन्होंने नमक बना करके कानून को तोड़ा था 6 अप्रैल 1930 को, ठीक है। और इसी के साथ यानी दांडी मार्च के साथ ही कह सकते हैं कि ये आपका आ, क्या था, सविनय अवज्ञा आंदोलन को स्टार्ट किया था, ठीक है। अगला प्रश्न है कि कौन सी खरीफ फसल नहीं है, कौन सी खरीफ की फसल नहीं है?
तो यहाँ पे कह सकते हैं सरसों जो होता है वो खरीफ की फसल नहीं होता है, वो रबी की फसल होता है, ऑप्शन सी। निम्नलिखित में से किस मिट्टी को सबसे कम जोतने की आवश्यकता होती है? सबसे कम जोतने की आवश्यकता होती है काली मिट्टी को, ठीक है। काली मिट्टी को लावा मिट्टी के नाम से भी जानते हैं, रेगुर मिट्टी के नाम से जानते हैं, कपास के लिए काफ़ी फेमस होता है, तो इसको याद रखिएगा। और इसको हम लोग बहुत ही कम यानी कि स्वतः जुताई की मिट्टी के नाम से भी जाना जाता है। चापचारकुट, मीमकुट और पालकुट निम्नलिखित में से किसका प्रमुख त्यौहार है? तो इसका संबंध हो जाता है मिजोरम से, option B Mizoram. Next one है कि बड़क जनजाति किस क्षेत्र में रहती है? बड़क जनजाति का संबंध कहाँ से होगा? तमिलनाडु की नीलगिरी पहाड़ी। पेलाग्रा और स्कर्वी कौन से विटामिन की कमी से होता है? तो स्कर्वी जो होता है विटामिन सी की कमी से, और यहाँ पे पेलाग्रा विटामिन बी थ्री कह सकते हैं, तो यानी ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। जीव विज्ञान की कौन सी शाखा का संबंध विलुप्त जीवों से है? विलुप्त जीवों से है पोलियंटोलॉजी, ऑप्शन डी पोलियंटोलॉजी। कोनिका कप किस खेल से संबंधित है? कोनिका कप का संबंध badminton, option A badminton. Chadha cup भी आता है आपका, और भी जैसे नारंग कप हो गया, तो सबको याद रखना। 1934 में भारत के लिए नियोजित अर्थव्यवस्था किसने लिखी थी? प्लान्ड इकोनॉमी फॉर इंडिया किसके द्वारा लिखी गई थी? सर एम विश्वेश्वरैया, ठीक है, तो यहाँ पे बी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न है कि चिली और पेरू के तट पर दूर शीत जल के अप्रवाह से बनी धारा क्या कहलाती है? चिली और पेरू के तट पर, तो इसे हम लोग हम्बोल्ट धारा के नाम से जानते हैं, ऑप्शन बी। किस कंपनी ने सर्वप्रथम भारत में रेल सेवा प्रारंभ किया था? भारत में सर्वप्रथम रेल सेवा स्टार्ट किया गया था ग्रेट इंडियन पेनिनसुलर के द्वारा। नेक्स्ट वन है कि राजा राम मोहन राय के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। पहला पॉइंट कि इन्हें भारतीय पुनर्जागरण आंदोलन के पिता के रूप में जाना जाता है, बिल्कुल सही। राजा की उपाधि जो इनको दी गई थी वो अकबर द्वितीय के द्वारा दी गई थी, ये भी सही है। इन्होंने अल हिलाल नामक फारसी समाचार पत्र का शुरुआत किया, ये पॉइंट्स गलत है। अल हिलाल स्टार्ट किया गया था कह सकते हैं अबुल कलाम आज़ाद जी के द्वारा, तो फर्स्ट और सेकंड केवल सही होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन ए को टिक करेंगे, एक और दो, ठीक है, एक और दो। नाभिक के बाहर डीएनए कहाँ पाया जाता है? नाभिक के बाहर डीएनए कह सकते हैं माइटोकॉन्ड्रिया यानी कि सूत्रकणिका, ठीक है, माइटोकॉन्ड्रिया को ही सूत्रकणिका के नाम से जाना जाता है। संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त शब्द जो सेक्युलर है, इसका अर्थ क्या है? सेक्युलर का अर्थ हो जाता है सभी नागरिकों को धर्म एवं उपासना की स्वतंत्रता। अगला प्रश्न, सिंधु सभ्यता के बारे में कौन सा कथन असत्य है? सिंधु सभ्यता के बारे में हम सिंपल सी भाषा में जानते हैं कि सिंधु सभ्यता में लोहे की खोज नहीं की गई थी, यानी लोहे के लोहे से परिचित नहीं थे, तो यहाँ पे ऑप्शन डी बिल्कुल सही होगा कि जो कि ये गलत पॉइंट है। मांडा किस नदी के किनारे अवस्थित है? हड़प्पा ही स्थल था मांडा, जो कि जम्मू कश्मीर में पड़ता था, तो जम्मू कश्मीर में ये मांडा जो है वो चिनाब नदी के किनारे अवस्थित था, ऑप्शन ई। हर्यक वंश के किस शासक को कुड़ी कहा जाता था? हर्यक वंश के किस शासक को कुड़ी कहा जाता था? तो अजातशत्रु। हर्यक वंश के संस्थापक बिंबिसार को जाना जाता है, ये भी याद रखेंगे।
नेक्स्ट प्रश्न है कि किस कानून के अंतर्गत यह विदित है कि भारत के उच्चतम न्यायालय की समस्त कार्यवाही अंग्रेजी भाषा में होगी? किसमें? तो भारत के संविधान के अनुच्छेद 348 में ये बात कही गई है। रेटिना का वह क्षेत्र जहाँ पर दृष्टि सर्वाधिक होती है क्या कहलाता है? देखिए रेटिना को हिंदी में दृष्टिपटल के नाम से जाना जाता है। रेटिना इंग्लिश वर्ड है, इसको ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर होगा गर्तिका, ठीक है, गर्तिका। लेकिन एक प्रश्न और बताता हूँ कि जैसे कि अक्सर पूछा जाता है कि रेटिना पर प्रतिबिंब की प्रकृति कैसी होती है, तो रेटिना पर जो प्रतिबिंब बनता है वो वास्तविक और उल्टा होता है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। अगला पॉइंट है कि हेरिंग पॉन्ड के नाम से जाना जाता है। हेरिंग पॉन्ड के नाम से अटलांटिक महासागर को जानते हैं। अगला प्रश्न कि जब उसने राजत्व प्राप्त किया तो वह शरीयत के नियमों और आदर्शों के पूर्णतः स्वतंत्र था। बर्नी ने यह कथन किस सुल्तान के लिए कहा है? ये प्रश्न आपका बीपीएससी में पूछा गया था। तो सही आंसर ऑप्शन सी यानी कि अलाउद्दीन खिलजी। पद्मावत की रचना मलिक मोहम्मद जायसी ने कब की थी? मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा लिखा गया पद्मावत और ये रचना की गई थी 1540 इसमें, ठीक है, 1540, इसको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, विक्टोरिया झील किन अफ्रीकी देशों के मध्य में स्थित है? विक्टोरिया झील का संबंध हो जाता है तंजानिया, केन्या और युगांडा, इन तीनों देशों के मध्य में स्थित है, तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची किस किस संविधान से ली गई है? किसके संविधान से ली गई है? समवर्ती सूची की जो अवधारणा है वो ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है, ऑप्शन डी। नेक्स्ट वन, भारतीय संविधान के किस प्रकार के लोकतंत्र को अपनाया? भारतीय संविधान ने किस प्रकार के लोकतंत्र को अपनाया? तो यहाँ पे कह सकते हैं लोकतांत्रिक गणतंत्र, ठीक है, लोकतांत्रिक गणतंत्र। नेक्स्ट वन, साइमन कमीशन के आने के विरुद्ध भारतीय जन आंदोलन क्यों हुआ था? भारतीय जन आंदोलन क्यों हुआ था? तो साइमन कमीशन में कोई भी सदस्य भारतीय नहीं था, इस वजह से ये हुआ आंदोलन। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो अभ्युदय जो आप देख रहे हैं, अभ्युदय का संबंध मदन मोहन मालवीय जी के साथ होगा, ना कि यहाँ पे राजा राम मोहन राय के साथ। तो यहाँ पे ये गलत है, लेकिन comrade Mohammad Ali, life divine Aurobindo Ghosh बिल्कुल सही, India for Indians Chittaranjan Das बिल्कुल सही होगा। अगला प्रश्न देखिए, नेक्स्ट कह रहे हैं कि किस वायसराय के शासनकाल में पहला उद्योगशाला अधिनियम पारित हुआ था? तो 1881 में पहला उद्योगशाला अधिनियम पारित हुआ, जो कि लॉर्ड रिपन के समय में, ठीक है, लॉर्ड रिपन के समय में। भारतीय नागरिकों के लिए समान सिविल संहिता प्राप्त करने की बात कहाँ की गई है? समान सिविल संहिता, समान यानी कि दोनों बराबर है, तो चार चार दोनों बराबर है, 44। बजट पर चर्चा करने की प्रथा ब्रिटिश राज्य के दौरान किस अधिनियम में की गई थी? बजट पर चर्चा के साथ साथ कह सकते हैं कि अप्रत्यक्ष निर्वाचन प्रणाली का भी इसमें लागू किया गया था। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, भारतीय परिषद अधिनियम अठारह सौ बानवे।
निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। एंटोमोलॉजी मानव त्वचा का अध्ययन है, ये गलत है। मानव त्वचा के अध्ययन को हम लोग किसके नाम से जानते हैं? डर्मेटोलॉजी के नाम से जाना जाता है। एंटोमोलॉजी में कीटों का अध्ययन होता है। जबकि पृथ्वी के तापक्रम में वृद्धि के लिए उत्तरदायी कार्बन डाइऑक्साइड है, ये बिल्कुल सही, इसमें कोई दिक्कत नहीं। कार्बन डाइऑक्साइड की ज़्यादा मात्रा बढ़ती जाती है तो ग्रीन हाउस इफेक्ट बढ़ता जाता है, तो इसमें दिक्कत नहीं है, ये गलती नहीं है, सही है। तो केवल और केवल दो को टिक करेंगे। अगला प्रश्न क्या है कि जब एक पत्थर को चांद की सतह से पृथ्वी पर लाया जाता है तो क्या होगा? तो हम लोग कई बार डिस्कस कर चुके हैं इसके बारे में कि भार जो कि बदलता है लेकिन द्रव्यमान नहीं बदलता है। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि इसका भार बदल जाएगा परंतु द्रव्यमान वही रहेगा। तो ऑप्शन यहाँ पे बी को टिक करेंगे। प्रवाल भित्तियाँ पानी के नीचे पारिस्थितिकी तंत्र है जो कि किसकी बनी होती हैं? तो प्रवाल भित्तियाँ जो बनी होती है वो कह सकते हैं कैल्शियम कार्बोनेट की, सी बिल्कुल सही होगा। निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए किस लेंस का प्रयोग करते हैं? निकट दृष्टि दोष के लिए यानी निकट तीन लेटर लिखा जाता है, निकट, ठीक है। तो इसके लिए आप चार वर्ड यूज कर लीजिए, तीन पे चार और दो पर तीन, ये आपको कई बार बताऊँ मैं। तो तीन पर चार यानी कि कह सकते हैं अवतल, अवतल को इंग्लिश में क्या कहते हैं? कनकेव कहा जाता है, यानी कि नतोत्तर लेंस कहते हैं। और दूरदृष्टि दोष के लिए उत्तल लेंस यानी कि कन्वेक्स लेंस, इस तरह से याद रखेंगे। तो फिलहाल यहाँ पे करेक्ट आंसर ऑप्शन बी, ठीक है। अगला प्रश्न बनता है कि अल्जाइमर रोग का संबंध मानव शरीर के किस हिस्से से है? अल्जाइमर का संबंध यह एक मस्तिष्क का विकार होता है, मस्तिष्क का रोग होता है, ऑप्शन सी। भारतीय इतिहास के निम्नलिखित युगों में से किसके दौरान क्षत्रिय एक विशिष्ट पहचान रखते थे? क्षत्रिय एक विशिष्ट पहचान रखते थे, तो यहाँ पे हम कह सकते हैं ऑप्शन ए यानी कि बुद्ध के युग में, ठीक है, बुद्ध के युग में। फिलिप का वक्र इनके बीच संबंध दिखाने वाली एक अनुसूची है, फिलिप का वक्र। तो right answer will be option C यानी कि बेरोजगारी की दर और मुद्रास्फीति के दर के बीच एक संबंध दर्शाता है फिलिप का वक्र। राजस्थान सरकार घर घर औषधि योजना के तहत राज्य के सभी परिवारों को निम्न में से कौन सी औषधि या फिर जड़ी बूटियों के पौधे उपलब्ध कराए जाएंगे? तो घर घर औषधि योजना तो याद रखना है कि राजस्थान की सरकार ने स्टार्ट किया। इसके अंतर्गत तुलसी, अश्वगंधा और गिलो ये तीनों पहुंचाया जाएगा। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी, एक दो तीन। अगला प्रश्न, मई 2021 में लेखक और फिल्म निर्माता विनोद कापड़ी ने निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक लिखी है? विनोद कापड़ी की कौन सी पुस्तक है? तो हम लोगों ने ऑलरेडी कई बार इसके बारे में डिस्कस किया था। 1232 kilometre the long journey home, तो ये इनकी द्वारा लिखी गई है विनोद कापड़ी के द्वारा। 2021 के में, 2021 में लेखक नितिन राकेश और जेरी विन ने निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार जीतकर इतिहास रचा? कौन सा जो कि पुरस्कार जीतकर इतिहास रचा? International business book of the year, ठीक है, ये हमारा बिल्कुल सही आंसर होगा ऑप्शन ई।
किसने बताया कि भारत 2025 तक टीकाकरण के माध्यम से मुंहपका खुरपका रोग, देखिए ये जो होता है, ये जो रोग होता है जानवरों में, पालतू जो सॉरी पशु जो होते हैं, जैसे गाय हो गई, भैंस हो गई, उनके उनमें होता है खुरपका मुंहपका रोग, यानी कि फूड एंड माउथ डिजीज के नाम से जाता है, और ये विषाणु से होने वाला रोग होता है। तो मुक्त करने का लक्ष्य प्राप्त कर लेगा किसके अनुसार, किसने बताया? तो राइट आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन ए, यानी कि अतुल चतुर्वेदी। ठीक है, अतुल चतुर्वेदी। अगला प्रश्न कि हर हर आ, हर घर को नल के पानी की आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए केंद्र ने 2021 से 2022 के लिए जल जीवन मिशन के तहत किस राज्य को लगभग सात सौ करोड़ सॉरी सात हज़ार करोड़ रुपए की अनुदान आवंटित किया? तो पश्चिम बंगाल करेक्ट होगा, ऑप्शन ए। हाल ही में मेंढक लिटोरिया मीरा की एक नई प्रजाति कहाँ पर खोजी गई है? लिटोरिया मीरा की एक नई प्रजाति खोजी गई है न्यू गिनी में, ऑप्शन सी न्यू गिनी। किस देश ने अपना मौसम उपग्रह फेंगयुन फोर बी प्रक्षेपित किया? फेंगयुन फोर बी को प्रक्षेपित किया है चाइना ने, ऑप्शन डी चाइना। अगला प्रश्न, तालिबान के खिलाफ पहले विद्रोह के तहत अफगानिस्तान में किस जगह नॉर्थन अलायंस का ध्वज फहराया गया? नॉर्थन अलायंस का ध्वज फहराया गया option C Panjshir, Panjshir option C. हाल ही में किस नगर निगम ने क्लीन सिटी ऐप लॉन्च किया? क्लीन सिटी ऐप को लॉन्च किया किस नगर निगम ने? तो न्यू दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन कह सकते हैं, कॉरपोरेशन की जगह पे काउंसिल कहेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, न्यू दिल्ली म्यूनसिपल काउंसिल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हाल ही में ऐतिहासिक गरतांग गली लकड़ी पुल मरम्मत के बाद पर्यटकों के लिए खोल दिया गया, यह पुल किस राज्य में स्थित है? गरतांग गली जो है तो यहाँ पे करेक्ट होगा ऑप्शन बी उत्तराखंड। ठीक है, उत्तराखंड। हाल ही में किस हाईकोर्ट ने कहा कि वादी जिस भाषा में पक्ष रखें उसे उसी भाषा में जवाब दे सरकार, जवाब दे केंद्र सरकार। तो ये किसने कहा? ऑप्शन डी, यानी कि मद्रास उच्च न्यायालय कहा, तो ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किस राज्य में ग्यारह हज़ार फुट पर देश की सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित औषधि उद्यान का हाल ही में उद्घाटन किया गया? ऑप्शन सी को टिक करेंगे उत्तराखंड। ठीक है, उत्तराखंड। भारत और किस देश ने नौसैनिक सहयोग के लिए संयुक्त मार्गदर्शन पर हस्ताक्षर किया? संयुक्त मार्गदर्शन पर हस्ताक्षर किया ऑस्ट्रेलिया, डी करेक्ट होगा। भारत और किस देश ने नौसैनिक सहयोग के लिए संयुक्त मार्गदर्शन पर हस्ताक्षर किए? अच्छा, ये दोनों क्वेश्चन एक ही हो गया ना, ऑस्ट्रेलिया यहाँ पे करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट वन देखिए, केंद्रीय कैबिनेट ने भारत और किस देश के बीच आपदा प्रबंधन पर समझौता ज्ञापन को मंजूरी दे दी है? तो right answer will be option C Bangladesh, ठीक करेंगे बांग्लादेश को। हाल ही में एम्स ने कौन सी मोबाइल ऐप को लॉन्च किया? एम्स ने कौन सी मोबाइल ऐप को लॉन्च किया? Healthy smile, healthy smile. हाल ही में किस देश में माउंट नीरागोंगा ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ है? माउंट नीरागोंगा, तो ये पड़ता है आपका कह सकते हैं कांगो गणराज्य, ऑप्शन डी कांगो गणराज्य। नौ वर्षीय बच्ची ऋत्विका, ठीक है, ऋत्विका को अफ्रीका की सर्वोच्च चोटी पर चढ़ाई करने में कामयाबी हासिल की है। तो ऋत्विका निम्नलिखित में से भारत के किस प्रदेश की रहने वाली है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा option A Andhra Pradesh. Next प्रश्न बनता है कि ऑपरेशन ट्विस्ट का संबंध किससे है? ऑपरेशन ट्विस्ट का संबंध किससे है? तो right answer will be option C Bharatiya reserve bank. ठीक है, यहाँ पे इसके बारे में पढ़ सकते हैं कि भारतीय रिजर्व बैंक ने पहली बार ऑपरेशन ट्विस्ट की घोषणा की है। पह, इस पहल के तहत भारतीय रिजर्व बैंक दो सॉरी बीस हज़ार करोड़ रुपए की सरकारी प्रतिभूतियाँ खरीदी जाएंगी। अगला पॉइंट्स, भारत का पहला वन चिकित्सा केंद्र निम्नलिखित में से किस राज्य में खोला गया? वन चिकित्सा केंद्र उत्तराखंड, डी उत्तराखंड। अगला पॉइंट है कि दस्तलीक अभ्यास का आयोजन किन दो देशों के बीच किया जाएगा? तो भारत के साथ उज़्बेकिस्तान कह सकते हैं, तो यहाँ पे ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। सरकार ने हाल ही में कैच द रेन नाम से एक देशव्यापी अभियान चलाने की घोषणा की है। यह अभियान संबंधित है कैच द रेन, तो बारिश के पानी के संरक्षण से है, तो ऑप्शन ए को टिक करेंगे। नाम से ही क्लियर हो जा रहा है कैच द रेन. संयुक्त राष्ट्र महासभा ने अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष घोषित किया है। अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2023 को घोषित किया। आगे देखिए अगला प्रश्न की रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन डीआरडीओ ने हाल ही में एसएफडीआर मिसाइल का सफल परीक्षण किया। एसएफडीआर का मतलब क्या है, इसका पूर्ण रूप क्या है? एसएफडीआर का पूर्ण रूप हम यहाँ पे कह सकते हैं correct answer option B solid fuel deducted ducted होगा, डक्टेड रैमजेट। ठीक है, तो ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अगला प्रश्न कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में भारत और बांग्लादेश के बीच मैत्री सेतु का उद्घाटन किया और इस सेतु के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? मैत्री सेतु फेनी नदी पर बना 1.9 किलोमीटर लंबा पुल है, बिल्कुल सही है। यह कह सकते हैं यह पुल भारत के सबरूम को बांग्लादेश के रामगढ़ से जोड़ता है, ये भी सही है। और यह भारत के त्रिपुरा राज्य में स्थित है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हमारा हो जाएगा तीनों के तीनों सही, ऑप्शन डी। ठीक है, अगला प्रश्न, मराठी उपन्यास उपन्यास सनातन के लेखक जिन्हें हाल ही में तीसवें सरस्वती सम्मान 2020 से सम्मानित किया गया, शरद कुमार लिम्बाले, शरद कुमार लिम्बाले। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आठ व्यक्तियों का औसत वजन ढाई किलो बढ़ जाता है जब छप्पन किलो वाले व्यक्ति के जगह नया व्यक्ति आ जाता है, तो नया व्यक्ति का वजन क्या होगा? तो इस तरह के प्रश्नों को बहुत सिंपल तरीके से हम लोग करते हैं, जिससे जो हमारा छप्पन किलो वाले व्यक्ति के जगह यानी जो दिया गया था उसको रख लीजिए, जितनी संख्या उसमें बढ़ रहा है उसको गुना कर लीजिए, यानी कितना बढ़ रहा है टोटल, तो ढाई गुने आठ तो पच्चीस अट्ठे दो सौ यानी कि बीस, तो छप्पन और बीस छिहत्तर किलो वाले जो नया व्यक्ति आएगा। ठीक है, नया व्यक्ति का वजन छिहत्तर के जी। अगला प्रश्न, चार फ्रैक्शन दिए गए, इनका लघुत्तम समावर्तक बताना है। तो यानी कि आपको बताया गया है कि जब फ्रैक्शन का लघुत्तम समावर्तक पूछा जाता है, एलसीएम हमसे पूछा जाता है, तो हम क्या करते हैं, ऊपर में हम क्या करते हैं इसका देखिए ऊपर में हम वही निकालेंगे, लेकिन नीचे जो होता है एचसीएफ कर लेते हैं, क्रॉस में उल्टा हो जाता है। जब भी आपको फ्रैक्शन दिखे तो इसी तरह से करना होगा। एलसीएम पूछे तो ऊपर में एलसीएम, नीचे अब एचसीएम कर एचसीएफ कर लेंगे। तो ऊपर का हमें क्या है, एक दो पाँच चार, तो इनका अगर हम एलसीएम लेंगे तो डेफिनेटली कहेंगे पाँच और चार का एलसीएम जो हो जाएगा आपका पाँच चार दो का एलसीएम बीस। एचसीएफ की बात करें तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर देख लीजिए, इस तीनों में चारों में क्या होगा, तीन नौ छः और सत्ताईस, यानी हाईएस्ट कॉमन फैक्टर तो आपका क्या निकलेगा, तीनों में तीन, चारों में तीन ही निकलेगा। तो करेक्ट आंसर हो गया बीस बट्टे तीन। ठीक है, इस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। एक फल विक्रेता ने पंद्रह रुपये में छः की दर से केले खरीदे और बारह रुपये में चार की दर से बेचे। देखिए पंद्रह बट्टे छः की दर से और बारह बट्टे चार की दर से, तो दोनों का अगर हम एलसीएम लेंगे तो छः और चार का एलसीएम बारह कहिए, तो दोनों तरफ बारह से गुना कर लेते हैं, इस तरह से सिंपल हो जाएगा। तो ऊपर में कह सकते हैं अगर तीस रुपये में खरीद करके वो अगर छत्तीस रुपये में बेचता है तो डेफिनेटली छः रुपये का लाभ हो रहा है। तो छः अगर हमें परसेंटेज निकालना है तो छः बटे तीस जो हमने के क्रय मूल्य खरीदा था उसको रख लीजिए गुने में सौ, तो छः पच्चीस तीस, पाँच चौक बीस पच्चीस सौ, यानी बीस प्रतिशत का उसके प्रॉफिट हो जाएगा। अगला प्रश्न, किसी धन का चार प्रतिशत वार्षिक दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ दो होता है। देखिए दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज एक सौ दो, तो हम बहुत सिंपल तरीके से कैसे करते हैं, तो देखिए एक सौ दो यहाँ पे है और हमें क्या है, हमें मूलधन नहीं पता, तो मूलधन डायरेक्ट निकाल लेते हैं कि चक्रवृद्धि ब्याज जब एक सौ दो हो रहा है दो वर्ष के लिए तो चार परसेंट रेट, तो चार परसेंट रेट के लिए हम क्या करते हैं, डायरेक्ट क्या होगा, आपने अगर हमारे क्लास को पढ़ा होगा चक्रवृद्धि ब्याज जो निकालना होता है दो वर्ष के लिए कैसे होता है, तो डायरेक्ट करते हैं चार का दुगना कर लीजिए, चार दूनी की आठ और दो पॉइंट की यानी कि चार चौका सोलह, इस तरह से आठ दशमलव एक छः परसेंट। तो परसेंट को तोड़ लेते हैं तो आठ सौ सोलह बटे सौ और नीचे आपका हो जाएगा डबल जीरो, क्योंकि पॉइंट हटाया तो हमने डबल जीरो लगाया, और इधर आपका एक सौ दो है तो एक सौ दो को कटाते हैं तो आठ, और ये देखिए अगर एक हज़ार से कटाते हैं तो एक सौ पच्चीस, बारह सौ पचास, यानी जो मूलधन हमारा था बारह सौ पचास था, मूलधन निकल गया बहुत सिंपल तरीके से। अब हमसे वही पूछा है कि उसी धन का उतने ही दर से उतनी ही अवधि के लिए साधारण ब्याज क्या हुआ, यानी जो रेट आपका था चार परसेंट वही, और हमें जो समय दिया गया था दो वर्ष वही, उस पर हमें सिंपल इंटरेस्ट निकालना है। तो चार दूनी के आठ यहाँ पे देखिए किसको घटा लेते हैं, एक जीरो से एक जीरो खत्म, चार दो पच्चीस दस, पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौका सौ, हो गया काम खत्म सौ। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं कि आपको ये हंड्रेड क्वेश्चन अच्छे तरीके से क्लियर हो गया होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching.